प्रश्न नंबर पाँच, what is the interaction between two species called? यानी कि दो प्रजातियों के बीच का इंटरेक्शन क्या कहलाएगा? तो वो कहलाएगा इंटरस्पेसिफिक इंटरेक्शन। अब यहाँ पे दो तरह के इंटरेक्शन होते हैं, कंफ्यूज मत होइएगा। यहाँ पे हमें पूछा गया है टू स्पीशीज़ के बीच में इंटरेक्शन। तो टू स्पीशीज़ के बीच में जब इंटरेक्शन होता है तो उसे हम इंटर कहते हैं। और इंट्रा स्पेसिफिक इंटरेक्शन कब कहते हैं? जब किसी एक ही स्पीशीज़ के बीच में इंटरेक्शन हो रहा हो तो उसे हम इंट्रा कहते हैं। मतलब इंटर का मतलब विद इन टू और इंट्रा का मतलब होता है विद इन वन स्पीशीज़। तो अब हम समझते हैं इसको आगे और। It occurs between the two species for the survival और कंप्लीट their life cycle. ये दो स्पीशीज़ के बीच में इसीलिए होता है ताकि वो अपना सर्वाइवल और अपना लाइफ साइकिल दोनों को पूरा कर सकें। तो यहाँ पे हमें पांच प्रकार के जो इंटरस्पेसिफिक इंटरेक्शन है वो देखने को मिलते हैं, जैसे कि कंपटीशन, प्रेडेशन, म्यूचुअलिज्म, कमेंसलिज्म और पैरासिटिज्म। इसमें से जो कंपटीशन होता है जिसमें दो स्पीशीज़ की इन्वॉल्वमेंट होती है, उसमें से एक स्पीशीज़ को तो नुकसान होता है और दूसरी को फ़ायदा मिलता है। फ़ायदा इन द सेंस वो जीवित रहता है और कभी-कभी कंपटीशन में ये भी देखने को मिल जाता है कि जिस स्पीशीज़ को नुकसान हो रहा है उसकी डेथ भी हो जाती है। प्रेडेशन यानी शिकार, इसमें भी वही है कि एक स्पीशीज़ को फ़ायदा हो रहा होता है जो कि प्रे करता है और दूसरी स्पीशीज़ को नुकसान हो रहा होता है जो कि शिकार बनता है। तो इसमें एक स्पीशीज़ की डेथ होना ज़रूरी है और एक स्पीशीज़ को अपना लाइफ साइकिल पूरा करने का मौका मिलता है। फिर उसके बाद हम आते हैं म्यूचुअलिज्म पे। म्यूचुअलिज्म में क्या होता है कि इसमें दोनों ही स्पीशीज़ को फ़ायदा हो रहा होता है एक दूसरे से, यानी कि एक ऐसा एसोसिएशन जिसमें दो स्पीशीज़ इन्वॉल्व तो हैं पर वो एक दूसरे के लिए मददगार साबित होते हैं। फिर उसके बाद हम आते हैं कमेंसलिज्म पे। कमेंसलिज्म में क्या होता है कि एक स्पीशीज़ को फ़ायदा हो रहा होता है और दूसरी को फ़ायदा ना हो करके नुकसान भी नहीं हो रहा होता। फिर उसके बाद हम आते हैं पैरासिटिज्म पे। पैरासिटिज्म में क्या होता है कि एक स्पीशीज़ को तो फ़ायदा होता है और दूसरी को नुकसान भी नहीं होता। तो इस तरह का जो होता है ये अपने लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने के लिए दूसरे जीवों पर होस्ट, होस्ट सेल में सरवाइव करते हैं। फिर उसके बाद हम आते हैं इसके एग्जाम्पल्स में। एग्जाम्पल्स में म्यूचुअलिज्म का एग्जाम्पल दिया गया है फंगस और एल्गे का, जिसको हम लाइकेन भी कहते हैं। ये एक दूसरे को सपोर्ट करता है फूड और न्यूट्रिशन एब्जॉर्प्शन में।